हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ इंसान नुमा गरिंदे ने सब गुगल दिया जैनिप को वालिदें से मिलवाने का बहाना बना कर इख़ा किया बार बार पूछती रही कहाने जा रहे हो एतराफी बयान दुन्या नियूस पर 14 रोजा जिसमारी रिमांट पर पुलिस के हवाले बरिंदगी की शर्मनाग दास्तान 2015 में शुरू हुई इमरान ने धाई बरस में आठ बच्चीयों से ज्यादती की सिर्फ काइनाथ की जिन्दगी बच सकी हर वाके की तफ्तीश में पुलिस की कारकर्दिगी सिफर मुल्जिन पकड़ने के दावे और फिर मौमला ठप मरदान की असमा के मुल्जिम बारवे रोज भी गिरफ्तार ना किये जा सके वाले देन और रिष्टेदारों से प्तदाई तफ़्ीश मुकंबल फ्रांजिक रिपोच का इंतजार इंतजार कतल केस में रोज नया मोड एक और किर्दार की एंट्री मदीहा ने मक्तूल को पुलिस अबसर और स्यासी शक्सियत की दोस्त लैला से दूर रहने का पैगाम पहुंचाया इंकार पर माथ के घाट उतारे जाने का इंकिशा लैला कहा है पीटीडी ने तलास शुरू कर दी इंतजार के वालिद मक्तूल की लैला के साथ दोस्ती से लाइल टागिट के लें मुकदस हैदर ने कराई पीटीडी सीसी टेवे फोटेज मंज़र आम पर लाने का मतालबा कर दिया साविक S.S.P. मलीर राव अन्वार ने पुलिस एहलकारों को चकरा कर रख दिया बयक वक्त दो जगा मौशूद की पर तफ्तीशी हुकाम ने सर पकड़ लिए कि रफ्तारी के लिए खुशोसी टीम आज इस्लामाबाद जाए नकीब उल्लाफ पतल केस में मजीद संसरी खेज इनकशापाद मकाबलों के लिए जाएवारदात और खाली मकानों को मुबयना देशत गर्दों की रहाइश का साबित करने के लिए सामान सोराब गोट के कबाडियों से लिया जाता छे दुकानदार भी जेरे हरासत तुरम एजन्सी में अमरीकी जौन हमला दाखली खुदमुटारी के खिलाफ करार मन्तिक दमाब से तालुकात मसीद खराब होंगे वज़र खारचा खाजासित का वासे पेखा तेवे आपको बताएं कि इनसान नुमा दरिंदे ने सब कुछ उगल दिया जैनब को वाले देन से मिलवाने का बहाना बना कर उसको एगवा किया गया बार बार जैनब पूछती रही कि कहा ले जा रहे हो इतराफी बयान दुन्या न्यूस पर चौदा रोजा जस्मानी रिमांट पर इस मुल्जम को पुलिस के हवाले कर दिया गया है जैनब कातु जैस के मरकजी मुल्जम अमरान के इतराफी बयान की वीडियो जारी कर दी गई है और मुल्जम का ये कहना है कि नन्ही जैनब को वालिदैन से मिलवाने का कहकर साथ ले गया था और रास्टे में जैनब बार बार ये पूछती रही कि हम कहा जा रहे हैं जवाब मुक्तलिफ देता रहा और फिर क्या कुछ हुआ ये सब भी इस वीडियो में उसने बताया है जैनब कतल केस के मरकजी मुल्जम अमरान के इतराफी बयान की वीडियो जारी जैनब समय बीगर मासूम कलियों से भी ज्यादती और कतल का इतराफ कर लिया पुलीस को एतराफी वीडियो बयान में मुल्जम इमरान का कहला है जैनब को वालडएन से मिल्वाने का कहकर घर से लेकर गया प्रस्तिज बची ने किता भी ने किया रही खिर लागए है पुछे हैं मैं जड़ा राप होल गया है जैनब को पौने साथ बचे इख्वा किया और पकड़े जाने के खौफ से कुड़े के डियर पर ले गया जैनब को पौने साथ बचे इख्वा किया और पकड़े जाने के खौफ से कुड़े के डियर पर ले गया इमरान ने चिल्वरन अस्पताल में दाखिल काइनात को दही दिल्वाने के बड़े इख्वा के बाद ज्यादती का निशाना बनाने का भी इतराफ कर लिया मुल्जिम ने मज़ीद इकिशाफ किया कि वो बच्चियों को नियास के चावल टौफिया और बालों में लगाने वाले क्लिप दिल्वाने के बहाने साथ ले जाता गिरफतारी के बाद मुल्जिम इमरान को सक्ट सीक्योरिटी हिसार में लहौर की इंसदादे दहशत गर्दी की खुसूसी अदालत में पेश किया गया जहां अदालत में मुल्जिम को 14 रोजा जिस्मानी रिमान पर पुलीस के हवाले कर दिया कसूर पुलिस ही कसूर वाकियात की कसूर वार ननी परियां बेहुर्मदी के बाद कतल होती रही पुलिस होती रही कसूर पुलिस सब जान कर भी अंजान रही आखर क्यों मासूम बच्चियों का खुन देकर भी पुलिस की आंखें क्यों ना खुली जल्म देखा सुना महसूस भी किया लेकिन एक्शन सिर्फ कागजी कारवाई क्यों इंसानियत की तसलील होती रही पुलिस के कानों पर जू तक न रहींगी जो बच्चियां अभी स्कूल भी ना गई पुलिस के गफलत से दुनिया छोड़ गई बेटियां तो रहमत होती है सब की सांजी होती है फिर खुन सपैद क्यों हुआ क्या जैनब कतल पर शोड़ मचने के बाद ही पुलिस के कानों से रुई निकलेगी क्या इंसाफ से पहले आठ बच्चियों की कुर्बानिया देखना पड़ेंगी मासूम खुन से जल्म की दास्ता ने लिखी गई लेकिन पुलिस में हिस रही रहमत एक एक करके जाती गई पुलिस ने मदद की जहमत तक ना की पहमीना से जैनब तक सफाग दरिंदे इमरान की धाई बरस के दौरान आठ बच्चियों से दरिंदगी लेकिन बेहिस पुलिस घोड़े बेच कर सोई रही जादती और कपल के हर वाके की तफ्कीश में पुलिस का किदार सिफर बटा सिफर रहा मुल्जिम चलावा बना रहा हर बार लौहिकीन को तसलियां मुल्जिम को पकड़ने के बलंदो बांग दावे और फिर मौमला ठप हो गया डियने रिपोर्ट के मताबक मुल्जिम इमरान की दरिंदगी की शर्मनात दास्तान पांच अपरैल 2015 को पांच साला तहमीना के साथ जादती और कतल से शुरू हुई तहमीना को अमीन टाउन से एगवा किया गया और लाश घर से आधा किलमीटर दूर से मिली मुकदमा ठाना सदर में दर्ज हुआ जहां S.H.O. यूनिस डोगर तायुना थे यूनिस डोगर खाब खरगोश के मज़े लेते रहे और मुल्जम गिरफ्तार ना हो सका 23 जूर 2015 को मुल्जम में साथ साला आस समा को अब्दुरशीद बाग से एगवा किया दरिंदगी का निशाना बना कर लाश एक पर लांग दूर फैंक दी एक बार फिर मुकदमा थाना सदर में दर्ज हुआ लेकिन एस से चो यूनिस डोगर के कानों पर जूँ तक नरेंगी सावा पास सला आईशा साथ गुंवरी 2017 को पका किला से एगवा की गई जादती के बाद कतल करके लाश कोट पीरां के पास ठेंकी गई जो दो रुस बाद मिली एफाई आई थाना बी डिरिजन में दर्ज हुई एस से चो रियाज अबास थे जो हाथ पर हाथ धरे बैखे रहे मुज़न में 24 परवरी 2017 को चार साला इमान पातिमा को पीरवाला रोच से एगवा किया ज्यादती की कतल के बाद लाश अली पात में ठेंकी मुकदमा ठाना सदर में दर्ज हुआ एस से चो यूनिस डोगर और शहर के डी पी ओ अली नासर रिजवी थे जो इस वारदात के बाद भी मुल्जम को गिरफ़तार करने में नाकाम रहे ज्यादती का निशाना बनाया और लाश राध को उसी इलाखे में ठेंकी एस एचो यूनिस डोगर को इस वारदात के बाद भी फिकर ना हुई और पुलिस ठाने में बैठी मुल्जम के आकर गिरफ़तारी देने का इंतजार करती रही आच साला लाइबा आच जुलाई 2017 को खारा रोड से एखवा की गई मुल्जम में हवस का निशाना बनाया और कतल के बाद लाश बस्ती खादमाबाद में ठेंकी ठाना एडुजन में मुकद्दमा नंबर 486 बटा सत्रा दर्च हुआ S.H.O. मलिक तारिक और D.P.O. अली नासर रिजवी थे जिन्होंने मुल्जम की गिरफतारी के लिए कोई संजीदा कोशिश न की मुल्जम की दरिंदगी के दौरान बच जाने वाली सिर्फ एक उचकिस्मत 6 साला काहना बचूल है जो चिल्डन इस्पताल लहोर में जिरे इलाज है मुल्जम काहनाद को 12 नवंबर 2017 को कोट आजम खान से बगला कर ले गया और जादती का निशाना बनाया साना एंटरिजम में एफ आई आर नंबर 695 बटा सत्रा डर्ज हुई एसो चो हाजी अकरम और डीपियो जुल्फिकार एहमर ने दावे किये और फिर भूल गए मुल्जम विम्नान ने 7 साला जैनब अमीन को 4 जनवरी 2018 की शाम उसके घर रोग कोट देखवा किया एक विल्वरी कोटी हो जब खेखवा किया।